चलिए आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ की राजधानी Raipur की, जहां से बड़ी खबर सामने आ रही है। महिलाओं ने महतारी वंदन से के लिए आवेदन भर दिया है। आपको बता दें कि तीन दिनों में सोलह लाख इक्यासी हजार से अधिक आवेदन आए हैं। शादीशुदा महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए मिलेंगे। तो देखिए 2023 के चुनाव में पहले सबसे पहले बीजेपी ने घोषणा की थी कि महतारी वंदन योजना के तहत तमाम जो महिलाएं हैं उन्हें सालाना बारह हजार रुपए उनके अकाउंट में यानी कि उनके खाते में डाले जाएंगे सरकार की ओर से। और उसी के तहत अब फॉर्म भरवाने भी शुरू हो चुके हैं। पांच फरवरी से इसकी शुरुआत हुई है और उसके साथ ही आपको बता दें कि बीस फरवरी आखिरी तारीख है जब तक ये फॉर्म भरवाएगी। ऐसे में तमाम जो महिलाएं हैं वो लगातार लंबी लंबी कतारों में लग के अपना अधिकार मांग रही है और उन्हें उनका अधिकार भी मिल रहा है महतारी वंदन योजना के तहत। अगर अब तक के आंकड़ों की बात कर ली जाए कि पांच तारीख से शुरुआत हुई है और आज आठ फरवरी है, तीन दिनों में सोलह लाख इक्यासी हजार से अधिक आवेदन आए हैं। वहीं शादीशुदा महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए देने की सरकार ने बात कही थी और कहीं ना कहीं यहाँ पर काफी महत्वपूर्ण हो जाती है ये योजना, क्योंकि 2023 का जो चुनाव था वो बीजेपी इसी वजह से जीती थी क्योंकि महतारी वंदन योजना के तहत बीजेपी ने फॉर्म भरवाने भी शुरू कर दिए थे। और आपको जानकर हैरानी होगी कि महतारी वंदन योजना एक बड़ा फैक्टर रहा है 2023 के चुनाव में, क्योंकि हर किसी की जबान पे बस एक ही जवाब था कि कांग्रेस की सरकार एक बार फिर से छत्तीसगढ़ में आने वाली है। लेकिन कांग्रेस को गलत साबित किया है बीजेपी ने और महतारी वंदन योजना के तहत ही बीजेपी एक बड़ी जीत, प्रचंड जीत हासिल करने में कामयाब रही है। और सबसे पहले आपको ये भी बता दें कि महतारी वंदन योजना के तहत कांग्रेस भी एक योजना लेकर आई थी, गृह लक्ष्मी योजना, लेकिन उसे उतनी सफलता नहीं मिली और 2023 में बीजेपी ने चुनाव जीत लिया। लेकिन क्या 2024 में बीजेपी इसी के तहत चुनाव जीत पाएगी? और सबसे बड़ी बात है कि छत्तीसगढ़ में पुरुषों से ज्यादा महिलाएं वोटर हैं, यानी कि महिलाओं पर सीधे तरीके से सरकार फोकस कर रही है। कहा जा रहा है कि महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए राज्य सरकार यानी कि बीजेपी महतारी वंदन योजना लेकर आई है, जिसका प्रतिफल कहीं ना कहीं सरकार को 2023 में तो मिल गया, लेकिन क्या 2024 में ये सफल हो पाएगा? क्योंकि कांग्रेस लगातार निशाना साध रही है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज का एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने महतारी वंदन योजना को एक तरीके से जुमला बताया था। उनका कहना है कि जब 2023 का चुनाव हो रहा था तब भी आपने फॉर्म भरवाए थे, उनका क्या हुआ? क्या उनमें से महिलाओं को पैसे दिए हैं या नहीं दिए गए हैं? और जब उस समय फॉर्म भरवा लिया तो इस समय फॉर्म भरवाने की क्या जरूरत आ पड़ी? तो तमाम ऐसा सवाल है जो कि विपक्ष लगातार उठा रहा है, लेकिन सत्ता पक्ष का टारगेट सेट है और ये टारगेट आप इस तरीके से देख रहे हैं कि मात्र तीन दिन में ही सोलह लाख इक्यासी हजार से अधिक आवेदन आए हैं।
इससे स्पष्ट है कि कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ की जनता पर इसका असर धीरे-धीरे पड़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन ये असर 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या कामयाब हो पाता है या नहीं, कई ऐसे सवाल हैं जिसके जवाब कहीं ना कहीं हम।